Hi everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक गवर्नमेंट बेस्ड इंटर्नशिप के बारे में बताने वाली हूँ जो टोटली गवर्नमेंट बेस्ड है। और अगर आप लोग इन इंटर्नशिप्स के लिए सेलेक्ट होते हैं तो डेफिनेटली आप लोगों का करियर भी बूस्ट होगा और आप लोगों के स्किल्स भी इम्प्रूव होगी। तो चलिए शुरू करते हैं और मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि ये जो इंटर्नशिप्स है ये Digital Shiksha एंड Rojgar Vikas Sansthan, आप देख सकते हैं उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये, उसके द्वारा ये इंटर्नशिप्स निकाली गई है। और इन इंटर्नशिप्स को फिल करने के लिए जो ओपनिंग डेट है वो है 14 जनवरी, यानी 14 जनवरी से आप लोगों के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन यहाँ पे स्टार्ट हो जाएंगी। आप ऑनलाइन या इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं और 20 February 2021 इसकी लास्ट डेट होगी। मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो इंटर्नशिप्स है ये टोटली Apprentices Act 1961 के अंडर आप लोगों को इसमें अलग-अलग Units और Divisions में दी जा रही है, जिसकी डिटेल्स आप लोगों को यहाँ पर दी गई है। जैसे कि अगर डेटा एंट्री ऑपरेटर की बात करें तो उसके लिए 84 सीट्स है फॉर जनरल कैटेगरी, और टोटल की अगर मैं बात करूँ तो 168 पोस्ट यहाँ पर डेटा एंट्री ऑपरेटर की है। इसके लिए जो qualification चाहिए वो है 10+2, साथ में कंप्यूटर में कोई डिप्लोमा आप लोगों के पास होना चाहिए। वेब डिज़ाइनर की भी अगर मैं बात करूँ तो टोटल 15 पोस्ट है यहाँ पर, और इसके लिए आप लोगों के पास सेम कंप्यूटर साइंस या फिर कंप्यूटर इंजीनियरिंग या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स मास्टर्स या फिर एमसीए आप लोगों के पास होना चाहिए, यानी कि कोई बैचलर डिग्री आप लोगों के पास कंप्यूटर से होनी चाहिए। कंटेंट राइटिंग की मैं बात करूँ तो इसमें भी 165 पोस्ट आप लोगों को यहाँ पर गिवन है। 10+2 यहाँ पर आप लोगों से मांगा है और साथ ही जो डिप्लोमा है वो भी कंप्यूटर में होना चाहिए आपके पास में। कंप्यूटर नेटवर्क टेक्नीशियंस की भी यहाँ पे 46 पोस्ट है और इसमें भी आप लोगों के पास में बैचलर डिग्री होनी चाहिए, साथ ही कंप्यूटर होना, कंप्यूटर का डिप्लोमा होना नेसेसरी है। नेक्स्ट ऑफिस असिस्टेंट की जो पोस्ट है उसके लिए भी 39 पोस्ट यहाँ पर आप लोगों को गिवन है और इसमें भी आप लोगों को 12th साथ में कंप्यूटर का एक डिप्लोमा आपके पास में होना चाहिए। तो अगर मैं आप लोगों को बताऊं टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो यहाँ पर है ये 433 पोस्ट है, which is a good post according to government internships. तो ज़रूर मुझे लगता है कि जो भी इस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं और जो भी इस qualification criteria को फुलफ़िल करते हैं वो ज़रूर इन फॉर्म्स को फिलअप करें। यहाँ पर अगर मैं age limit की बात करूँ तो 18 ईयर्स मिनिमम age limit है एंड 35 ईयर्स अपर age limit है, यानी कि 35 ईयर्स से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और जो स्टाइपेंड यहाँ पर आप लोगों को इंटर्नशिप्स के दौरान मिलने वाला है वो 11,500 से 19,200 के बीच में रहेगा। एग्रीमेंट ऑफ अप्रेंटिसशिप यहाँ भी यहाँ पर आपसे साइन करवाया जाएगा, मतलब कि कॉन्ट्रैक्ट होगा कि आपका जो इंटर्नशिप्स है वो कितने साल की रहेगी या जो भी है उसके रिगार्डिंग एक कॉन्ट्रैक्ट आप लोगों से यहाँ पे फुलफिल करवाया जाएगा। एप्लीकेशन फ़ीस की अगर मैं बात करूँ तो अनरिजर्व्ड, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के फाइव फिफ्टी रुपीज़ है। एंड अगर मैं बात करूँ अदर कैटेगरीज के which is S C, S T and P H candidates, तो उनके लिए फोर हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पर आप लोगों का एप्लीकेशन फ़ीस रहेगा। एंड जो भी एप्लीकेशन फ़ीस रहेगा वो ऑनलाइन मोड से ही आप लोगों को पेमेंट करनी होगी। मोड ऑफ सिलेक्शन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप लोगों के लिए एक स्क्रीनिंग टेस्ट होगा और उसमें जो मार्क्स होंगे उसके और जो आपके ट्वेल्थ या फिर बैचलर डिग्री में जो मार्क्स हैं वो भी क्वालिफाइंग मार्क्स में इंक्लूडेड होंगे। तो अगर मैं बताऊँ आप लोगों को कि क्या इसका एग्ज़ाम पैटर्न रहेगा तो उसमें आप लोगों को से जनरल स्टडीज़, रीजनिंग के क्वेश्चंस, साइंस के, मैथ्स एंड इंग्लिश के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, विच इज़ एट्टी क्वेश्चंस टोटल होंगे, टू हंड्रेड मार्क्स के होंगे और नाइन्टी मिनट्स का आपको यहाँ पर टाइम मिलेगा। तो आई थिंक इसमें जो भी इम्पोर्टेंट डिटेल्स थी वो मैं, मैंने आप लोगों को बता दी है। अगर फिर भी कुछ रह गया हो तो प्लीज़ आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं, अ, कुछ और अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो। और मैं इस वेबसाइट का जो लिंक है वो भी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो प्लीज़ जाइए और इंटर्नशिप्स के लिए ज़रूर अप्लाई कीजिए, क्योंकि लास्ट डेट जो है वो ट्वेंटियथ फरवरी है और फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी से आप लोगों की जो फॉर्म्स हैं वो फिलअप होने स्टार्ट हो जाएंगे। And thank you for watching the video. अगर वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thank you.